हेलो स्टूडेंट्स, मैं Rupali SH आज आप सभी को NCERT Sanskrit Class- 8th Ruchira भाग तीन के पाठ चार का अभ्यास कार्य समझाने जा रही हूँ। प्रश्न नंबर एक में हमें दिया गया है, पाठे दत्तम गीतम सस्वरम गायत। इसका मतलब होता है पाठ में दिए गए गीत को स्वर के साथ गाइए। आपको इस पाठ में जो ये गीत दिया गया है, इस गीत को आपको स्वर के साथ गाना है, ठीक है। तो प्रश्न नंबर एक आप खुद करोगे। अब प्रश्न नंबर दो देखिए, अधोलिखितानाम प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत। इसका मतलब होता है नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर एक पद के द्वारा लिखो। आपको ये जो प्रश्न दिए गए हैं, इन प्रश्नों के उत्तर आपको एक पद के द्वारा लिखना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क में हमें दिया गया है स्वकीयम साधनम किम भवति। इसका मतलब होता है अपना साधन क्या होता है। तो इसका उत्तर है बलम। बलम का मतलब होता है बल, अपना साधन बल होता है, ठीक है। ख देखिए, पथि के विषमाः प्रखराः। इसका मतलब होता है मार्ग में क्या असामान्य और नुकीले है। इसका उत्तर है पाषाणाः। इसका मतलब होता है पत्थर, मार्ग में असामान्य और नुकीले पत्थर है, ठीक है। अब ग में देखिए, सततम किम करणीयम। इसका मतलब होता है लगातार क्या करना चाहिए। तो इसका उत्तर है ध्येय स्मरणम। इसका मतलब होता है लक्ष्य का स्मरण, उद्देश्य का स्मरण, ठीक है। लगातार लक्ष्य का स्मरण करना चाहिए, ठीक है। अब घ में देखिए, एतस्य गीतस्य रचयिता कः। इसका मतलब होता है इस गीत के रचयिता कौन है। तो इसका उत्तर है श्रीधर भास्कर वर्णेकरः। इस गीत के रचयिता श्रीधर भास्कर वर्णेकर है, ठीक है। अब लास्ट अंग में देखिए, सह कीदृशः कविः मन्यते। इसका मतलब होता है वह कैसे कवि माने जाते हैं। तो इसका उत्तर है राष्ट्रवादी, वह राष्ट्रवादी कवि माने जाते हैं, ठीक। आया समझ में आपको। अब प्रश्न नंबर तीन देखिए। प्रश्न नंबर तीन में हमें दिया गया है मंजूषातः क्रियापदानि चित्वा रिक्तस्थानानि पूरयत। इसका मतलब होता है मंजूषा से क्रियापदों को चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, ठीक है। आपको ये मंजूषा में क्रियापद दिए गए हैं, इन क्रियापदों को चुनकर यहाँ रिक्त स्थानों में भरना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इनका मतलब समझ लेते हैं। निधेहि मतलब रखो, विधेहि मतलब करो, जहिहि मतलब छोड़ दो, देहि मतलब दो, भज मतलब भजो या फिर जपो।
चल मतलब चलो, कुरु मतलब करो, ठीक है। अब हमें यथा दिया गया है, त्वम पुरतः चरणम निधेहि मतलब तुम आगे कदम रखो। अब क में देखिए, त्वम विद्यालयम रिक्त स्थान, तो यहाँ पर कौन सा क्रियापद आएगा? यहाँ पर आएगा चल, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे चल। त्वम विद्यालयम चल मतलब तुम विद्यालय चलो, ठीक है। अब ख में देखिए, राष्ट्रे अनुरक्तिम रिक्त स्थान, यहाँ पर कौन सा क्रियापद आएगा? यहाँ पर आएगा विधेहि, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे विधेहि। राष्ट्रे अनुरक्तिम विधेहि मतलब राष्ट्र से प्रेम करो। ग देखिए, मह्यम जलम रिक्त स्थान, तो यहाँ पर कौन सा क्रियापद आएगा? यहाँ पर आएगा देही, ठीक है। तो हम लिखेंगे देही। मह्यम जलम देही मतलब मुझे जल दो, ठीक है। अब घ में देखिए, मूढ़ रिक्त स्थान धनागम तृष्णाम, यहाँ पर कौन सा क्रियापद आएगा? यहाँ पर आएगा जही ही, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे जही ही। मूढ़ जही ही धनागम तृष्णाम मतलब हे मूर्ख धन की लालसा छोड़ दो, ठीक है। अब अंग में देखिए, रिक्त स्थान गोविंदम, यहाँ पर कौन सा क्रियापद आएगा? यहाँ पर आएगा भज, ठीक है। तो हम लिखेंगे भज गोविंदम मतलब गोविंद को भजो। च देखिए, सततम ध्येय स्मरणम रिक्त स्थान, यहाँ पर कौन सा क्रियापद आएगा? यहाँ पर आएगा कुरु, ठीक है। तो हम लिखेंगे कुरु। सततम ध्येय स्मरणम कुरु मतलब लगातार लक्ष्य का स्मरण करो, ठीक है। लगातार अपने उद्देश्य का स्मरण करो, ठीक। आया समझ में आपको? अब प्रश्न नंबर चार देखिए। प्रश्न नंबर चार के अ में हमें दिया गया है, उचित कथनानां समक्षम आम, अनुचित कथनानां समक्षम न इति लिखत। इसका मतलब होता है उचित कथनों के सामने आम, अनुचित कथनों के सामने न ऐसा लिखो, ठीक है। जो उचित कथन होगा, जो सही कथन होगा, उसके सामने आपको आम लिखना है, और जो गलत कथन होगा मतलब जो अनुचित कथन होगा उसके सामने आपको न लिखना है, ठीक है। हमें यथा दिया गया है, पुरतः चरणम निधेहि, इसका मतलब होता है आगे कदम रखो। ठीक है, तो ये वाला कथन हमारा आम है कि न है? आम है, क्योंकि ये वाला कथन हमारा उचित है, इसी कारण से यहाँ पर क्या आया है? आम आया है। ठीक है, अब क में देखिए, निज निकेतनम गिरिशिखरे अस्ति। इसका मतलब होता है अपना घर पर्वत की चोटी पर है। तो ये वाला कथन हमारा उचित है या अनुचित है? उचित है, मतलब ये वाला कथन हमारा सही है। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? आम लिखेंगे। ठीक है, अब ख देखिए, स्वकीयम बलम बाधकम भवति, मतलब अपना बल बाधक होता है। तो ये वाला कथन हमारा उचित है या अनुचित है? अनुचित है, क्योंकि अपना बल ही अपना साधन होता है। ठीक है, बाधक नहीं होता है, इसी कारण से ये वाला कथन हमारा क्या है? अनुचित है। तो हम क्या लिखेंगे? न लिखेंगे। ठीक, आया समझ में? अब ग देखिए, पथि हिंस्राः पशवः न सन्ति। इसका मतलब होता है मार्ग में हिंसक पशु नहीं है। तो ये वाला कथन हमारा उचित है या अनुचित है? अनुचित है, क्योंकि मार्ग में हिंसक पशु है। हम लोगों ने गीत में पढ़ा था कि मार्ग में हिंसक पशु है, और हमें यहाँ पर क्या दिया गया है? मार्ग में हिंसक पशु नहीं है। तो ये वाला कथन हमारा क्या है? अनुचित है, इसी कारण से क्या आएगा यहाँ पर? न आएगा। ठीक है, अब घ देखिए, गमनम सुकरम अस्ति। इसका मतलब होता है जाना सरल है। तो ये वाला कथन हमारा उचित है या अनुचित है? अनुचित है, क्योंकि जाना कठिन है। ठीक है, तो ये वाला कथन हमारा क्या है? अनुचित है। तो हम क्या लिखेंगे? न लिखेंगे। ठीक है, अब लास्ट अंग में देखिए, सदैव अग्रे एव चलनीयम। इसका मतलब होता है हमेशा आगे ही चलना चाहिए। तो ये वाला कथन हमारा क्या है? उचित है, मतलब ये वाला कथन हमारा क्या है? सही है। तो हम क्या लिखेंगे? आम लिखेंगे। ठीक, आया समझ में आप लोगों को? अब प्रश्न नंबर चार का आ देखिए, वाक्य रचनया अर्थभेदम स्पष्टीकुरुत। इसका मतलब होता है वाक्य रचना के द्वारा अर्थभेद स्पष्ट कीजिए। आप लोगों को वाक्य रचना के द्वारा इनमें अर्थभेद स्पष्ट करना है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर, अब देखो हमें क में दिया गया है परितः और पुरतः। ठीक है, परितः का मतलब होता है चारों ओर और पुरतः का मतलब होता है आगे या सामने। ठीक है, अब परितः का वाक्य बना ग्रामम परितः वृक्षाः सन्ति। इसका मतलब होता है गांव के चारों ओर पेड़ है। आप एक और वाक्य बना सकते हो, ग्रामम परितः क्षेत्राणि सन्ति। वृक्षाः के जगह आप क्षेत्राणि लिख सकते हो। इसका मतलब होता है गांव के चारों ओर खेत है। ठीक है, आप एक और वाक्य बना सकते हैं, गृहम परितः वृक्षाः सन्ति, मतलब घर के चारों ओर पेड़ है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि यहाँ पर ग्रामम लिखा हुआ है, ग्रामम की जगह ग्रामस्य आना चाहिए। ग्रामस्य का मतलब होता है गांव के और ग्रामम का मतलब होता है गांव को। ग्रामम द्वितीय विभक्ति है, यहाँ पर तो ग्रामस्य आना चाहिए, परंतु मैंने तो यहाँ पर ग्रामम लिखा है। ऐसा क्यों? क्योंकि जब कभी अभितः, परितः, सर्वतः, उभयतः, समया, निकसा ये पद आपको दिख जाए, वहां पर द्वितीय विभक्ति का प्रयोग करते हैं। ठीक है, इसका हिंदी अर्थ कुछ भी निकले हमें उससे कोई मतलब नहीं है। ठीक है, हमें क्या करना है, अभितः, परितः, सर्वतः, उभयतः, समया, निकसा के योग में हमेशा द्वितीय विभक्ति का ही प्रयोग करना है। इसी कारण मैंने यहाँ पर ग्रामस्य की जगह ग्रामम लिखा है। ठीक, आया समझ में आप लोगों को? अब देखो यहाँ पर पुरतः, पुरतः का वाक्य बनेगा विद्यालयस्य पुरतः देवालयः अस्ति। इसका मतलब होता है विद्यालय के आगे मंदिर है। आप एक और वाक्य बना सकते हैं, विद्यालयस्य पुरतः उद्यानम अस्ति, मतलब विद्यालय के आगे बगीचा है। ठीक, आया समझ में? अब देखो हमें ख में दिया गया है नगः और नागः। नगः का मतलब होता है पर्वत, नागः का मतलब होता है सांप। ठीक है, तो नगः का वाक्य बना हिमालयः संसारे प्रसिद्धः नगः अस्ति। इसका मतलब होता है हिमालय संसार में प्रसिद्ध पर्वत है। ठीक है, अब नाग का वाक्य देखिए, नागः विषयुक्तः भवति, मतलब नाग जहरीला होता है, नाग विषयुक्त होता है। अब ग देखिए, ग में आरोहणम और अवरोहणम दिया गया है। ठीक है, आरोहणम का मतलब होता है चढ़ना या चढ़ाई करना। ठीक है, अवरोहणम का मतलब होता है उतरना। अब आरोहणम का वाक्य बना पर्वतारोहणम दुष्करम भवति। इसका मतलब होता है पर्वत पर चढ़ना कठिन होता है। आप एक और वाक्य बना सकते हो, देखो रमेशः पर्वते आरोहणम करोति, मतलब रमेश पर्वत पर चढ़ाई करता है। ठीक है, अब अवरोहणम का वाक्य देखिए, पर्वतात् अवरोहणम सुकरम भवति, मतलब पर्वत से उतरना सरल होता है। एक और वाक्य देखिए, रमेशः पर्वतात् अवरोहणम करोति, मतलब रमेश पर्वत से उतरता है। ठीक है, आया समझ में? अब घ में देखिए, हमें दिया गया है विषमाहा और समाहा। विषमाहा का मतलब होता है असमान, समाहा का मतलब होता है समान। विषमाहा का वाक्य बना सत्यस्य मार्गे विषमाः परिस्थितयः भवन्ति, मतलब सत्य के मार्ग में विषम परिस्थितियां होती है। ठीक है, अब समाहा का वाक्य बना अध्यापकाय सर्वे छात्राः समाः भवन्ति, मतलब अध्यापक के लिए सभी छात्र समान होते हैं। ठीक, आया समझ में? आप लोगों को प्रश्न चार में वाक्य रचना के द्वारा अर्थभेद स्पष्ट करना था। ठीक है, हम लोगों ने क्या करा, इस वाक्य रचना के द्वारा अर्थभेद स्पष्ट करा है। ठीक, आया समझ में आप लोगों को प्रश्न नंबर चार का आ। अब प्रश्न नंबर पाँच देखिए। प्रश्न नंबर पाँच में हमें दिया गया है मंजूषातः अव्यय पदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। इसका मतलब होता है मंजूषा से अव्यय पदों को चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। ठीक है, ये मंजूषा में अव्यय पद दिए गए हैं, इन अव्यय पदों को चुनकर आपको इन रिक्त स्थानों में भरना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनका मतलब समझ लेते हैं। ठीक है, अब देखो, एव का मतलब होता है ही, खलु का मतलब होता है निश्चित, निश्चय ही, तथा का मतलब वैसा, परितः मतलब चारों ओर, पुरतः मतलब आगे या सामने, सदा मतलब हमेशा, विना मतलब बिना। अब देखो, क में हमें दिया गया है विद्यालयस्य रिक्त स्थान एकम उद्यानम अस्ति। ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा अव्यय आएगा, यहाँ पर आएगा पुरतः। ठीक है, तो हम लिखेंगे पुरतः। ठीक है, विद्यालयस्य पुरतः एकम उद्यानम अस्ति। इसका मतलब होता है विद्यालय के आगे एक बगीचा है। ठीक है, अब ख में देखिए, सत्यम रिक्त स्थान जयते। यहाँ पर कौन सा अव्यय आएगा, यहाँ पर आएगा एव। ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, एव। ठीक है, सत्यम एव जयते। इसका मतलब होता है सत्य ही जीतता है, मतलब सत्य की ही जीत होती है। ठीक है, अब ग देखिए, किम भवान स्नानम कृतवान रिक्त स्थान। तो यहाँ पर कौन सा अव्यय आएगा, यहाँ पर आएगा खलु। ठीक है, तो हम लिखेंगे खलु। क्या आपने निश्चय ही स्नान किया? अब घ देखिए, सह यथा चिंतयति रिक्त स्थान आचरति। यहाँ पर कौन सा अव्यय आएगा, यहाँ पर आएगा तथा। ठीक है, तो हम लिखेंगे तथा। ठीक है, सह यथा चिंतयति तथा आचरति, मतलब वह जैसा सोचता है वैसा आचरण करता है। ठीक, आया समझ में आप लोगों को?
अब अंग में देखिए, ग्रामम रिक्त स्थान वृक्षाः सन्ति। तो यहाँ पर कौन सा अव्यय आएगा? यहाँ पर आएगा परितः। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे परितः। ठीक है, ग्रामम परितः वृक्षाः सन्ति मतलब गांव के चारों ओर पेड़ है। ठीक है, मैंने अभी आप लोगों को बताया, जब कभी अभितः, परितः, सर्वतः, उभयतः, समयानिक्सा आप लोगों को दिख जाए, आप लोगों को क्या करना है? द्वितीय विभक्ति का प्रयोग करना है। ठीक है, इसी कारण से यहाँ पर ग्रामस्य नहीं आया है लिखा हुआ, ग्रामम लिखा हुआ आया है। ठीक, आया समझ में? अब च देखिए, च में हमें दिया गया है विद्याम रिक्त स्थान जीवनम वृथा। ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा अव्यय आएगा? यहाँ पर आएगा वीणा। ठीक है, तो हम लिखेंगे वीणा। ठीक है, विद्या के बिना जीवन व्यर्थ है। अब छ देखिए, रिक्त स्थान भगवंतम भज। यहाँ पर कौन सा अव्यय आएगा? यहाँ पर आएगा सदा। ठीक है, तो हम लिखेंगे सदा। ठीक है, सदा भगवंतम भज मतलब हमेशा भगवान को भजो। ठीक, आया समझ में? अब प्रश्न नंबर छः देखिए। प्रश्न नंबर छः में हमें दिया गया है विलोम पदानी योजयत, मतलब विलोम पदों को मिलाइए। आप लोगों को विलोम पदों की जोड़ी बनानी है। ठीक है, अब देखो पुरतः मतलब होता है आगे, तो इसका विलोम है पृष्ठतः, इसका मतलब होता है पीछे। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे नंबर वन। ठीक है, स्वकीयम मतलब होता है अपना, इसका विलोम है परकीयम, परकीयम का मतलब होता है पराया। ठीक है, भीति ही मतलब डर, इसका विलोम है साहसः मतलब साहस। अनुरक्ति ही, इसका मतलब होता है प्रेम, तो इसका विलोम है विरक्ति ही मतलब किसी चीज में रुचि न रहना, अलगाव। ठीक है, गमनम का मतलब होता है जाना, इसका विलोम है आगमनम मतलब आना। ठीक है, आया समझ में? अब प्रश्न नंबर सात देखिए। प्रश्न नंबर सात के अ में हमें दिया गया है लट लकार पदेभ्यः लोट विधि लिंग लकार पदानाम निर्माणम कुरुत। इसका मतलब होता है लट लकार के पदों से लोट और विधि लिंग लकार के पदों का निर्माण करो। ठीक है, आप लोगों को ये लट लकार के पद दिए गए हैं, इनसे आपको लोट लकार और विधि लिंग लकार के पदों का निर्माण करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हमें लट लकार, लोट लकार और विधि लिंग लकार के प्रत्यय पता होने चाहिए। ठीक है, अब देखो यहाँ पर अब देखो, लट लकार के प्रत्यय होते हैं प्रथम पुरुष में एक वचन अति, द्विवचन अतः, बहुवचन अन्ति। मध्यम पुरुष के एक वचन में असि, द्विवचन अथः, बहुवचन अथ। उत्तम पुरुष के एक वचन में आमी, द्विवचन में आवह, बहुवचन में आमह। ठीक है, इसी प्रकार लोट लकार के प्रत्यय देखिए। प्रथम पुरुष के एक वचन में अतु, द्विवचन में अताम, बहुवचन में अंतु। मध्यम पुरुष के एक वचन में अ, द्विवचन में अतम, बहुवचन में अत। उत्तम पुरुष के एक वचन में आनी, द्विवचन में आव, बहुवचन में आम। ठीक है, विधिलिंग लकार के प्रत्यय देखिए। प्रथम पुरुष के एक वचन में एत, द्विवचन में एताम, बहुवचन में एयुः। मध्यम पुरुष के एक वचन में एहे, द्विवचन में एतम, बहुवचन में एत। उत्तम पुरुष के एक वचन में एयम, द्विवचन में एव, बहुवचन में एम। ठीक है, अब आपको एक उदाहरण दिया गया है, यथा दिया गया है पठति। अब हमें ये पता करना है पठति कौन सा पुरुष और कौन सा वचन है। ठीक है, पठति प्रथम पुरुष का एक वचन है। कैसे? इसमें पठ धातु लगी हुई है। ठीक है, इसमें कौन सी धातु लगी हुई है? पठ धातु लगी हुई है और अति प्रत्यय लगा हुआ है। देखो, प्रथम पुरुष के एक वचन में अति प्रत्यय है। ठीक है, पठ धातु में अति प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? पठति बन जाएगा। तो पठति क्या है? प्रथम पुरुष का एक वचन है। तो हमें क्या करना है? लोट लकार का भी प्रथम पुरुष एक वचन देखना है। क्या है? अतु। ठीक है, पठ धातु में जब अतु प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? पठतु बन जाएगा। ठीक है, अब विधिलिंग लकार में भी हमें क्या करना है? प्रथम पुरुष का एक वचन देखना है। ठीक है, यदि पठ धातु में एत प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? पठेत बनेगा। अब देखो, हमें दिया गया है लट लकार में खेलसी। अब हमें क्या करना है? खेलसी कौन सा पुरुष और कौन सा वचन है, ये हमें पता करना है। अब देखो, खेलसी मध्यम पुरुष का एक वचन है। कैसे? इसमें खेल धातु लगी हुई है। ठीक है, इसमें खेल धातु लगी हुई है और असी प्रत्यय जुड़ा हुआ है। ठीक है, खेल धातु में जब असी प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? खेलसी बनेगा। ठीक है, तो खेलसी क्या है? मध्यम पुरुष का एक वचन है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे? लोट लकार का मध्यम पुरुष एक वचन देखेंगे। लोट लकार का मध्यम पुरुष एक वचन क्या है? अ है। ठीक है, जब खेल धातु में अ प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? खेल बनेगा। ठीक है, तो हमने यहाँ पर लिख दिया खेल।
ठीक, आया समझ में? अब क्या करना है? विधिलिंग लकार के मध्यम पुरुष का एक वचन देखना है। तो इसमें कौन सा प्रत्यय है? एहे प्रत्यय है। ठीक है, खेल धातु में एहे प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? खेले। ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? खेले है। अब खादंती। खादंती कौन सा पुरुष और कौन सा वचन है? खादंती प्रथम पुरुष का बहुवचन है। कैसे? इसमें खाद धातु लगी हुई है, ठीक है, खाद धातु लगी हुई है और अंति प्रत्यय जुड़ा हुआ है। देखो, प्रथम पुरुष के बहुवचन में अंति प्रत्यय है, तो इसमें खाद धातु में जब अंति प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? खादंती। अब हमें क्या करना है? लोट लकार का प्रथम पुरुष बहुवचन देखना है। तो कौन सा प्रत्यय जुड़ा हुआ है? अंतु। ठीक है, खाद धातु में जब अंतु प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? खादंतु। ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? खादंतु। अब इसी प्रकार विधिलिंग लकार में प्रथम पुरुष का बहुवचन देखेंगे। इसमें एयुहु प्रत्यय जुड़ा हुआ है। खाद धातु में एयुहु प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? खादेयुहु। ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? खा दे युहु। ठीक है, ठीक, आया समझ में आप लोगों को? अब पिबामी। पिबामी कौन सा वचन और कौन सा पुरुष है? पिबामी उत्तम पुरुष का एक वचन है। कैसे? उत्तम पुरुष का एक वचन का प्रत्यय क्या है? आमी। जब पिब धातु में आमी प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? पिबामी। ठीक है, देखो पा धातु है और पिब से चलेगी। ठीक है, पिब धातु में जब हम आमी प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? पिबामी। तो पिबामी उत्तम पुरुष का एक वचन है। अब हम क्या करेंगे? लोट लकार का उत्तम पुरुष का एक वचन देखेंगे तो क्या लिखा हुआ है? आनी प्रत्यय लिखा हुआ है। अब पिब धातु में यदि हम आनी प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? पिबानी। ठीक है, आया समझ में? अब विधिलिंग लकार में उत्तम पुरुष का एक वचन देखेंगे तो कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? एयम। ठीक है, पिब धातु में एयम प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? पिबेयम। ठीक है, आया समझ में आप लोगों को? अब देखो हसतः। हसतः में कौन सा पुरुष और कौन सा वचन है? हसतः प्रथम पुरुष का द्विवचन है। इसमें हस धातु लगी हुई है। ठीक है, यदि हस धातु में अतः प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? हसतः बन जाएगा। तो हसतः क्या है? प्रथम पुरुष का द्विवचन है। अब लोट लकार में प्रथम पुरुष का द्विवचन क्या दिया गया है? अताम। तो हस धातु में अताम प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? हसताम। ठीक है, हमने लिख दिया हसताम। ठीक है, अब विधिलिंग लकार के प्रथम पुरुष के द्विवचन में क्या दिया गया है? एताम। ठीक है, हस धातु में एताम प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? हसेताम। ठीक है, तो हमने यहाँ पर लिख दिया हसेताम। ठीक, आया समझ में आप लोगों को? अब नयामह, नयामह कौन सा पुरुष और कौन सा वचन है? उत्तम पुरुष का बहुवचन है। ठीक है, देखो उत्तम पुरुष का बहुवचन में क्या दिया गया है प्रत्यय? आमह। जब नए धातु में आमह प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? नयामह। ठीक है, नी धातु और हम इसको ऐसे बनाएंगे। तो नयामह क्या है हमारा? उत्तम पुरुष का बहुवचन है। तो हमें क्या करना है? लोट लकार में भी उत्तम पुरुष का बहुवचन देखना है। ठीक है, तो क्या लिखा हुआ है? आम। जब नए धातु में आम प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? नयाम। ठीक है, ठीक आया समझ में? अब विधिलिंग लकार के उत्तम पुरुष के बहुवचन में देखेंगे क्या लिखा हुआ है? एम प्रत्यय लिखा हुआ है। ठीक है, अब नए धातु में एम प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? नयेम। ठीक है, आया समझ में आप लोगों को? प्रश्न नंबर सात में हमें क्या करना था? लट लकार के पदों से लोट लकार और विधिलिंग लकार के पदों का निर्माण करना था। ठीक है, तो आप लोगों को क्या आना चाहिए? आप लोगों को लट लकार, लोट लकार और विधिलिंग लकार के प्रत्यय याद होने चाहिए, तब जाके आप ये वाला प्रश्न आसानी से कर पाओगे। ठीक, आया समझ में? अब प्रश्न नंबर सात का आ देखिए, हमें दिया गया है अधोलिखितानि पदानि निर्देशानुसारम परिवर्तयत। इसका मतलब होता है नीचे लिखे पदों को निर्देश के अनुसार परिवर्तित करो। आप लोगों को ये जो पद दिए गए हैं इन पदों को इन निर्देश के अनुसार परिवर्तित करना है। ठीक है, हमें यथा दिया गया है गिरिशिखर, गिरिशिखर की हमें सप्तमी एक वचन बताना है। ठीक है, गिरिशिखर अकारांत है, इसकी सप्तमी एक वचन बना गिरिशिखर है। ठीक है, अब हमें दिया गया है पथिन। ठीक है, पथिन हमें पद दिया गया है, हमें इसकी सप्तमी एक वचन बताना है। ठीक है, पथिन नकारांत शब्द है, इसकी सप्तमी एक वचन बनेगा पथि।
ठीक है, अब हमें दिया गया है राष्ट्र। ठीक है, राष्ट्र की चतुर्थी एक वचन बताना है। राष्ट्र अकारांत शब्द है, इसकी चतुर्थी एक वचन बनेगा राष्ट्राय। ठीक है, अब पाषाण, पाषाण की सप्तमी एक वचन बताना है। ठीक है, पाषाण अकारांत शब्द है, इसकी सप्तमी एक वचन बनेगा पाषाणे। ठीक है, अब यान, हमें यान पद दिया गया है, हमें इसकी द्वितीया बहुवचन बताना है। ठीक है, यान अकारांत नपुंसकलिंग शब्द है, इसकी द्वितीया बहुवचन बनेगा यानानी। ठीक है, अब देखो शक्ति हमें पद दिया गया है, हमें इसकी प्रथमा एक वचन बताना है। शक्ति इकारांत स्त्रीलिंग है, इसका प्रथमा एक वचन बनेगा शक्ति ही। ठीक है, अब पशु, पशु हमें पद दिया गया है, इसकी सप्तमी बहुवचन बताना है। ठीक है, पशु उकारांत पुल्लिंग है, इसका सप्तमी बहुवचन बनेगा पशुषु। ठीक, आया समझ में? हमें प्रश्न नंबर सात के आ में क्या करना था? इन पदों को निर्देश के अनुसार परिवर्तित करना था। ठीक, आया समझ में? इस प्रकार हमारा चतुर्थ पाठ मतलब पाठ चार का अभ्यास कार्य समाप्त होता है। यदि आप लोगों को मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आया हो तो जल्दी से मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जब तक आप मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं करोगे तब तक मुझे पता नहीं चलेगा कि मेरा पढ़ाया हुआ आप लोगों को समझ में आ रहा है या नहीं। ठीक है, तो आप लोगों को क्या करना है, मेरे वीडियो को लाइक करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और साथ ही साथ आप लोग आपके फ्रेंड्स को भी ये वाला वीडियो ज़रूर भेजिए। और यदि आप लोगों को इस पाठ में कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you.